हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज के video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये जो video वगैरह है इन्हें हम अपने ड्राइव के Partition में कैसे डाल सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए ये हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पे ये जो है काफ़ी सारे video पड़े हुए हैं, तो हम इन ड्राइव में कैसे डाल सकते हैं इन सभी वीडियोस को। यहाँ पे देख सकते हैं, हमने आपको पिछली video में बताया था कि ये जो ड्राइव के Partition है इन्हें कैसे बना सकते हैं। यानी कि ये जैसे कि मान लीजिए दस हज़ार एम बी की जो है एक फ़ाइल होती है, तो उसमें जो है दस जी बी की स्टोरेज बन जाती है। उसी हिसाब से मैंने आपको बनाना भी सिखाया था, डिस्क Partition बनाना भी मैंने आपको सिखाया था। इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये जो video है, ये जो हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पे video है, इन्हें हम उठा करके कैसे इन सभी जो Partition है, जो हमने नए Partition बनाए हुए हैं, उन Partition में कैसे इन सभी video को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो video को पूरा देखना, तभी आपको video समझ में आएगा। चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर कर लेना। तो चलते हैं, बताते हैं आपको कैसे आपको क्या करना है। मान लीजिए ये इनमें ये सभी video मुझे किसी भी इस Partition में ट्रांसफ़र करना है, ड्राइव में ट्रांसफ़र करना है। ओके, तो हम मान लीजिए इस सभी वीडियोस को ट्रांसफ़र करना है, तो आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल और एक बटन को दबाना है, जिससे ये सभी सेलेक्ट हो जाएंगे। सेलेक्ट हो जाने के बाद आप उस तरीके से नहीं सेलेक्ट कर पा रहे हैं तो आपको अपने माउस की लेफ्ट बटन से क्लिक करके, आपको लेफ्ट बटन से क्लिक करके इस तरीके से ड्रैग कर लेना है माउस, जितने भी video आप ट्रांसफ़र करना चाहें, और छोड़ दीजिए। ओके, तो ये सभी मार्किंग हो जाएगा, मार्क लग जाएगा। अब आपको क्या करना है, किसी भी video पे आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉपी का, और यहाँ पे ऊपर कट का भी ऑप्शन मिलता है। तो आपको कॉपी या कट नहीं करना है, आपको क्या करना है, मान लीजिए इन सभी वीडियोस को ऐसे सेलेक्ट कर लेना है। मैं आपको आसान तरीका बताने वाला हूँ। इन सभी वीडियोस को सेलेक्ट कर लेने के बाद इस तरीके से आप ड्रैग करके जिस भी Partition में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, माउस की लेफ्ट बटन से क्लिक करके आप उठा करके ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप यहाँ पे छोड़ देंगे जिस भी Partition में, उसमें ये ट्रांसफ़र हो जाएंगे। अब मान लीजिए इस तरीके से आप नहीं कर पा रहे हैं, तब आपको क्या करना है, अपने माउस की राइट बटन को क्लिक करना है और यहाँ पे कॉपी कर लेना, कॉपी कर लेना या फिर कट भी कर सकते हैं आप। मान लीजिए हम कट कर लेते हैं। ओके, कट कर लेने के बाद अब जिस भी ड्राइव या Partition में आप इन सभी वीडियोस को भेजना चाहते हैं उस Partition को ओपन कर लीजिए। तो हम इस Partition में भेजना चाहते हैं तो इसे हमने ओपन कर लिया। ओपन कर लेने के बाद आप इसमें कोई नया फोल्डर बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं। नया फोल्डर बनाने के लिए न्यू फोल्डर पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे नया फोल्डर बन जाएगा। इस फोल्डर का कोई भी नाम दे सकते हैं।
जैसे कि हम यहाँ पे अपना, अपने चैनल का नाम दे देते हैं, ओके। तो यहाँ पे आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, मैं कुछ भी एग्जांपल के तौर पे मैं कुछ भी रख सकता हूँ, आप कोई भी नाम रख सकते हैं, आप अपने हिसाब से कोई भी नाम रख सकते हैं। नाम दे देने के बाद, फोल्डर का नाम दे देने के बाद इस फोल्डर को ओपन कर लीजिए। और अब आपको क्या करना है, आपको जो है यहाँ पे माउस की राइट बटन को क्लिक करके पेस्ट कर देना है। तो हम राइट बटन को क्लिक करेंगे और क्लिक कर देने के बाद पेस्ट कर देंगे। जैसे आप पेस्ट करने लगोगे तो आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ, ये जो हमारे डेस्कटॉप पर के ये video है ये हमारे Partition में ट्रांसफ़र होने लगे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं करीब से करीब तीन जी, तीन जी बी के करीब के ये video हैं सभी पड़े हुए हैं। तो इन सभी वीडियोस को हम अपने Partition में ट्रांसफ़र करें, ड्राइव वाले Partition में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। जैसे जैसे ये video इसमें आते जाएंगे उसी प्रकार से ये video डिस्प्ले पर से गायब होते जा रहे हैं। ये गायब क्यों हो रहे हैं दोस्तों, मैं आपको बता दूं, वहाँ पे हमने कट किया था, अगर कॉपी करते तो ये डेस्कटॉप पर हमारी स्क्रीन पर भी रहते और हमारे ये ड्राइव में भी रहते। हमने वहाँ पे कट किया था तो इसीलिए ये यहाँ से उठ करके डायरेक्टली हमारे ड्राइव में आ रहे हैं। तो इस तरीके से आप video को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे video transfer हो रहे हैं और यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो स्पेस भी है वो कम होती जा रही है। जैसे कि यहाँ पे जो टोटल जो थी एक सौ चौहत्तर जी बी की हमारी ये Partition बना हुआ है, डिस्क Partition, और यहाँ पे अभी एक सौ बहत्तर जी बी फ्री बची हुई है। अब धीरे-धीरे जितने भी इसमें video जाते जाएंगे उसी हिसाब से इसकी स्पेस भी घटती जाएगी। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं सभी जो video हैं हमारे आ रहे हैं इस डिस्क Partition में। तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं और वेट कर लेने के बाद अभी देखना ये सभी video transfer हो जाएंगे हमारे इस Partition में।
यहाँ पे दोस्तों आपके video जितने भी ज़्यादा जीबी के होंगे, मान लीजिए जितना भी हाई क्वालिटी के एचडी क्वालिटी के video होंगे उसी हिसाब से इसमें जीबी होगा। जीबी तय करता है, एमबी तय करता है आपके जो है laptop की स्पीड पर। जितना फास्ट आपके laptop की स्पीड होगी उसी हिसाब से आपके Partition में ये video आते जाएंगे। तो जैसा जैसा आप देखते जा रहे हैं कि हमारे डेस्कटॉप की स्क्रीन पर से video गायब होके हमारे इस Partition में आते जा रहे हैं, तो इस तरीके से आप Partition में किसी भी video को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और दोस्तों video में कंप्लीट स्टेप था वही हमने आपको बता दिया है। और दोस्तों अगर आप डिस्क Partition बनाना नहीं जानते हैं तो इस पर मैंने ऑलरेडी एक video बनाया हुआ था कि how to make disk partition for Windows seven, जिसका लिंक भी मैं आपको इस video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा कि आप इस तरीके से ये जो डिस्क Partition होते हैं इन डिस्क Partition को कैसे आप लोग बना सकते हैं। तो video में सभी स्टेप था वही हमने आपको बता दिया है। और video अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर कर लेना। मिलते हैं किसी नए video के साथ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।